हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आप सब देख रहे हैं स्टडी विद अभी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम numerical analysis की इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे तीन प्रॉब्लम्स हैं, एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। और अगर आपने numerical analysis पे हमारी पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जा, जा करके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं जो कि हमें इवेलुएट करना है forward difference ई की पावर ए एक्स, यानी कि forward difference ई की पावर ए एक्स को हमें यहाँ पे क्या करना है, इवेल्युएट करना है, ठीक है। और यहाँ पे हमें गिवन है कि h जो है वो हमारा क्या है, इंटरवल है, ठीक है। H हमें इंटरवल गिवन है क्वेश्चन में, ठीक। चलिए देखते हैं। देखिए, जब भी forward डिफरेंस हमारा किसी फंक्शन पे ऑपरेट होता है तो वैल्यू क्या होती है उसकी, उसकी वैल्यू हो जाती है f of x plus h minus f of x, ठीक है। यहाँ पे एफ ऑफ एक्स क्या है हमारा, हमारा ई की पावर ए एक्स है, ठीक है। जो हमें दिया हुआ है वो हमारा गिवन फंक्शन है, ठीक है। ये इक्वल होगा f of x plus h, यानी कि जहाँ पे एक्स है वहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स प्लस एच। ध्यान रहे कि सिर्फ आप ए एक्स प्लस एच नहीं करेंगे क्योंकि वो तो सिर्फ ए एक्स प्लस एच हो जाएगा। यहाँ पे हमें एक्स मैच करना है, ठीक है। तो ए को हम बाहर कर देंगे और इसका एच कर देंगे माइनस एफ ऑफ एक्स क्या है हमारा, ई की पावर ए एक्स, ठीक है। यहाँ पे हम लिख सकते देते हैं कि f of x is equal to e की पावर ए एक्स, ठीक है। तो इतना हो गया। अब देखिए यहाँ से इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं ई की power a x plus a h, ठीक है, माइनस ई की पावर ए एक्स, ओके। और यहाँ से देखिए यहाँ पे हम जो पावर की प्रॉपर्टी है इसका यूज़ करते हैं तो ई की power a x into a की पावर ए एच माइनस ई की पावर ए एक्स लिख सकते हैं। देखिए बेस समान है तो पावर ऐड हो जाएंगी, फिर इतना हमें मिल जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ से कुछ आपको कॉमन दिख रहा होगा, ये हमारा ई की पावर ए एक्स कॉमन है तो ई की पावर ए एक्स को कॉमन कर लेते हैं। देखिए इसको पीछे लिखते हैं, ई की पावर ए एक्स को हम कॉमन कर लेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, ई की power a h minus one और ई की पावर ए एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, forward difference का फर्स्ट ऑर्डर का, ठीक है। ये जो है ये हमारा टर्म क्या है, कांस्टेंट है, क्योंकि इसमें क्या है, कोई भी एक्स वाला टर्म नहीं है, यहाँ पे है, ये हमारा वेरिएबल होगा, ठीक है, यहाँ पे कोई कांस्टेंट नहीं है। आइए दूसरा क्वेश्चन इसमें देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा है कि हमें सेकेंड forward डिफरेंस निकालना है इसी फंक्शन का, ई की पावर ए एक्स का, ठीक है। तो हम ऑपरेटर्स के जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको पढ़ लिया है, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं forward difference into forward. देखिए यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे पावर वन है और इन दोनों को ऐड करेंगे तो पावर टू हो जाएगी, ठीक। इस सब प्रॉपर्टी हम पढ़ चुके हैं कि पावर ए एक्स, ठीक। तो यहाँ यहाँ पे हमें सेकंड ऑर्डर का निकालना था, तो हमने क्या किया, पहले हमने एक forward difference को हमने आगे कर लिया है, बाहर कर लिया है और एक को पहले हम ऑपरेट करते हैं, ठीक है। अब देखिए इसकी वैल्यू को हम यहाँ पे फाइंड कर चुके हैं, यहाँ पे देखेंगे तो इसकी वैल्यू को हमने फाइंड किया हुआ इतना है, ठीक है। तो आइए लिख लेते हैं इसकी वैल्यू को, यहाँ से नोट कर लेते हैं। वैल्यू कितनी है, ई की power a h minus one और ई ए एक्स, ठीक है, इतना ही तो था, ठीक। इसको ऐसे करके लिख लेते हैं, वन है और ये इतना था, ठीक है। अब देखिए एक प्रॉपर्टी हम पहले पढ़ चुके हैं इसकी प्रॉपर्टी में कि जब भी फॉरवर्ड डिफरेंस या कोई भी operator ऑपरेट होता है किसी फंक्शन पे, ठीक है, अगर उसमें कोई कांस्टेंट होता है तो वो कांस्टेंट बाहर हो जाता है और हमारा जो operator होता है वो फंक्शन पे ऑपरेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने बताया ये वाला कांस्टेंट टर्म है क्योंकि यहाँ पे कोई एक्स नहीं है, तो इसको हम बाहर कर लेते हैं। ये हो जाएगा हमारा ई की power a h minus one बाहर हो गया और ये ऑपरेट होगा ई की पावर ए एक्स पे, ठीक है। फिर से देखिए यहाँ पे इसकी वैल्यू को हमने निकाला हुआ है, कहाँ से, यहाँ से, ठीक है, ये वैल्यू तो आइए रखते हैं, तो ई की power a h minus one और इसकी वैल्यू को यहाँ से रखते हैं, तो ये इसकी वैल्यू थी ई की power a h minus one और ई की पावर ए एक्स, ठीक है। अब देखिए ये दो हैं तो इसका स्क्वायर हो जाएगा ई की पावर, ओके एक मिनट को ऊपर कर देते हैं थोड़ा सा, देखिए यहाँ पे हो जाएगा ई की power a h minus one का स्क्वायर और ई की पावर ए एक्स, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा सेकेंड ऑर्डर का ये जो फॉरवर्ड डिफरेंस है, ठीक है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसकी वैल्यू निकाली, फर्स्ट ऑर्डर का जो डिफरेंस था फॉरवर्ड डिफरेंस, उसकी वैल्यू हमें मिली ई की power a h minus one और ई की पावर ए एक्स, ठीक है। इसको मैंने बताया कि कांस्टेंट है और इस तरीके से हमने जब सेकंड ऑर्डर का निकाला फॉरवर्ड डिफरेंस तो हमें वैल्यू मिली ई की power a h minus one की पावर, सॉरी स्क्वायर होगा, ठीक है, ये टू हो जाएगा और ई की पावर ए एक्स, ठीक। अब हमको इसको डिफाइन करना है कि nth order का फॉरवर्ड डिफरेंस कितना होगा इस फंक्शन के लिए, ठीक है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से निकलेगा। देखो इसको हम लिख सकते हैं क्या कि n minus one और इसकी एक पावर इधर कर लेते हैं ई की पावर ए एक्स, ठीक। अब देखिए यहाँ पे पावर को अगर हम ऐड करेंगे तो फिर हमें पावर n ही मिलेगी, ठीक है। तो आइए इसकी वैल्यू को हम ऊपर से लिखते हैं, तो ये होगा फॉरवर्ड डिफरेंस की पावर n minus one और इसकी वैल्यू अगर हम ऊपर से लिखें तो क्या होगा e a h minus one और ई की पावर ए एक्स, ठीक। अब हमने बताया हुआ था कि ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट बाहर हो जाता है, तो ई की power a h minus one और forward difference n minus one e की पावर ए एक्स, ओके। और यहाँ से इसको हम लिख सकते हैं ई की power a h minus one और इसको हम लिख सकते हैं एन माइनस टू और फॉरवर्ड डिफरेंस ई की पावर ए एक्स। तो यहाँ पे हमने किया क्या है, यहाँ से एक जो हमारा डेल है उसको हमने और निकाल के इधर लेके आया, ठीक है, इस पर ऑपरेट कराया हुआ है। तो देखिए फिर इसकी वैल्यू हम लिखेंगे, फिर इसकी वैल्यू इतना ही होगी और ये जो हमारा कांस्टेंट है ये बाहर होके इसका स्क्वायर हो जाएगा ई की power a h minus one का स्क्वायर और देखो इसकी वैल्यू इतना होती है, ठीक है, ये वाली चीज़, तो इसका स्क्वायर हो गया और यहाँ पे बचेगा del n minus two e की पावर ए एक्स, ओके। और इस तरीके से अब की बार क्या करते हैं, ई की power a h minus one का स्क्वायर और इसको लिखते हैं एन माइनस थ्री, ठीक है, और एक यहाँ से फिर से निकाल लेते हैं और ई की पावर ए एक्स यहाँ पे लगा देते हैं, ओके। आइए देखते हैं फिर इसकी वैल्यू क्या हो जाती है। इसकी वैल्यू जो कांस्टेंट टर्म होगा वो होगा ई की power a h minus one और इसमें ऐड कर देंगे तो ये जाएगा क्यूब और यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी कि एन माइनस थ्री और ई की पावर ए एक्स, ठीक है। इसकी वैल्यू में जो ई की पावर ए एक्स होता है वो इतना आता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम देख सकते हैं कि जितने यहाँ पे एन की पावर में से माइनस करते हैं उतनी यहाँ पे पावर आती है, ठीक है। ऐसे अगर हम एन माइनस फोर करके एन माइनस फाइव करके ऐसी वैल्यूज़ को निकालेंगे यहाँ पे तो लास्ट में जो हमें लास्ट वाला टर्म मिलेगा, ठीक है, जैसे एन माइनस थ्री हमने निकाला, इस तरीके से एक बार और इसको अलग करेंगे एन माइनस फोर करके निकालेंगे तो लास्ट में जो हमें वैल्यू मिलेगी वो इक्वल होगा हमारा ई की power a h minus one और यहाँ पे हम एन कर लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा डेल माइनस एन, ठीक है, डेल की पावर जो होगा एन माइनस एन और ई की पावर ए एक्स, ठीक। देखिए यहाँ पे जिस तरीके से एन माइनस थ्री हुआ था इस, इस तरीके से यहाँ पे हमने एन रख दिया तो यहाँ पे भी एन हो जाएगा, यहाँ पे भी एन हो जाएगा और इसकी जो वैल्यू हो जाएगी ई की power a h minus one और एन की पावर यहाँ पे हो जाएगा माइनस जीरो और इसकी वैल्यू होती है वन, ठीक है, और ये हो जाएगा ई ए एक्स, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा for nth order forward difference के लिए, ठीक है।